जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20 परसेंट फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20 परसेंट डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, हम लोग history के लिए लिस्टिंग कर रहे हैं, modern history के लिए लिस्टिंग करेंगे। मतलब modern history के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं, डेट, वॉर्स, वॉइसरॉय, मतलब जितनी भी modern history के प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ सकते हैं पेपर में, 10 से 15 सवाल, वो इसी लिस्टिंग से आपको मिल जाएंगे। इस लिस्टिंग को आप परचेज भी कर सकते हैं, नंबरों पे कॉल या WhatsApp करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। Complete study material, selection material, जितना एग्जाम के लिए ज़रूरी है सिर्फ उतना। तो अगर आपने सेकंड लेक्चर नहीं देखा, प्लेलिस्ट बनी है history लिस्टिंग करके, तो उसको अच्छे से फॉलो करिए। इसके बाद जब ये लिस्टिंग हो जाएगी, बहुत जल्दी ख़त्म करा दूंगा मैं इसको, फिर 500 MCQ करा दूंगा, ठीक है। और PYQ पढ़े ही हुए हैं, बस इतना देख डालो, history कवर हो जाएगी, सारे पेपर आराम से निकाल सकते हो। अगर इतना देखो, देखना ही थोड़ी होता है, उसको लर्न भी करना है, तो अच्छे से देखिए, लर्न करिए। चलिए, आंग्ल नेपाल युद्ध ये हम कर चुके हैं, गोरखा 1814-16 वाला। आज का जो लेक्चर शुरू होगा यहाँ से होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन आपको पता होगा अठारह में शुरू बना थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। बहत्तर लोगों ने इसकी मीटिंग को अटेंड करा था। वो उमेश चंद्र बनर्जी जो थे पहले प्रेसिडेंट बने थे। ए ओ ह्यूम ने कांग्रेस को बनाया था। महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती कब मनाई गई थी? अठारह को मनाई गई थी। वॉइसराय लॉर्ड लैंसडाउन का कार्यालय क्या था, मतलब कार्यकाल क्या था, माफ़ कीजिएगा, अठारह से अठारह सौ चौरानवे। और हालांकि अभी आगे मैं सारे वॉइसराय का टाइम पीरियड अलग से आपको एक ही जगह कराऊंगा। द्वितीय कारखाना अधिनियम ये आ भी चुका है आर ओ आर ओ में, कब आया था भैया? अठारह सौ इक्यानवे में। भारतीय परिषद अधिनियम कब आया था? अठारह सौ बानवे में आया था भारतीय परिषद अधिनियम। और वहीं वॉइसराय लॉर्ड एल्गिन द्वितीय, कौन? वॉइसराय लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का कार्यकाल क्या था? अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ निन्यानवे। क्या था? अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ निन्यानवे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भैया, फाइव स्टार बनाओ, अठारह सौ सत्तानवे में हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। रामकृष्ण मिशन किसने करी थी? स्वामी विवेकानंद, अठारह सौ सत्तानवे। कर्जन का टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भैया, बंगाल का विभाजन करा था इसने अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच, लॉर्ड कर्जन। बंगाल का विभाजन 1905 में ही हुआ था लॉर्ड कर्जन के द्वारा, ठीक है। वॉइसराय लॉर्ड मिंटो का द्वितीय कार्यकाल क्या था? 1905 से 1910 था लॉर्ड मिंटो का द्वितीय कार्यकाल। और वहीं जो लॉर्ड मिंटो फर्स्ट थे उनका कार्यकाल क्या था? 1807 से 13, ठीक है। और लॉर्ड मिंटो सेकंड का कार्यकाल 1905 से 10, ठीक है।
समाचार पत्र अधिनियम और तिलक उद्देश्य द्रोह का दोषी कब ठहराया गया था? 1908 को ठहराया गया था, ये डेट भी याद रखनी है। Morley Minto reform, Indian council act कब आया था? 1909 में आया था, जिसमें मुस्लिमों को अलग से वोटिंग राइट्स मिले थे। वॉइसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का कार्यकाल क्या था? 1910 से 16 था, ठीक है। दिल्ली दरबार बहुत इंपॉर्टेंट, दिल्ली को स्थानांतरित करा गया था, मतलब राजधानी जो है कलकत्ता से दिल्ली कब बनाई गई थी? 1911 में बनाई गई थी दिल्ली दरबार, ठीक है। गांधी का भारत आगमन कब होता है? 1915 में होता है गांधी का भारत आगमन। और वहीं तीसरा कारखाना अधिनियम ये कब आता है? 1911 में आता है तीसरा कारखाना अधिनियम। और दूसरा कारखाना अधिनियम कब आया था? अभी बताया था अठारह सौ इक्यानवे में। ऐसे ही होम रूल लीग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ समझौते और अखिल भारतीय मुस्लिम लीग पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना, ये सब चीज़ें कब हुई थी? ये सब चीज़ें हुई आपकी 1916 में। कब हुई? 1916 में। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म और रॉलेट एक्ट कब आया था भैया? 1919 में आया था, 1919 में आया। वॉइसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड का कार्यकाल क्या था? 1916 से 21। क्या था इनका कार्यकाल? 1916 से 21। इन्हीं के टाइम में रॉलेट एक्ट आया है। इन्हीं के टाइम में आ, क्या था, जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ, नॉन कॉपरेशन भी इन्हीं के टाइम में शुरू हुआ। खिलाफत आंदोलन जो शुरू हुआ 1919 में इन्हीं के टाइम में हुआ। असहयोग आंदोलन 1920। मोपला विद्रोह कब हुआ भैया? मोपला विद्रोह 1921 में होता है। वॉइसराय लॉर्ड रीडिंग का कार्यकाल क्या था? 1921 से 26। क्या था इनका कार्यकाल? 1921 से 26। वॉइसराय लॉर्ड इरविन का कार्यकाल क्या है? 1926 से 31। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। साइमन कमीशन मुंबई कब पहुंचता है, मतलब भारत कब आता है? 3 फरवरी 1928। ये डेट याद रखनी है, शायद आपने आर ओ आर ओ का पेपर दिया होगा, पिछले ही साल पूछा है, ठीक है, मतलब ये जो अभी आर ओ आर ओ का पेपर लीक हुआ था फरवरी में, 3 फरवरी 1928 को वो मुंबई पहुंचा था। साइमन कमीशन की घोषणा कब हुई? 8 नवंबर 1927। तो ये दोनों बातों में फ़र्क है, आपको याद रखना है कि इसकी घोषणा 1927 को हुई थी, पर ये मुंबई पहुंचा था 1928 को। पुलिस हमले के बाद लाला लाजपत राय की मृत्यु और नेहरू रिपोर्ट कब आई थी? 1928 में आई थी। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने विधानसभा में जो बम फेंका था, कब फेंका था? उन्नीस सौ उनतीस में फेंका था। गांधी जी का दांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू होता है? 24 मार्च 1930 से 12 अप्रैल 1930। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है, 24 मार्च 1930 से 12 अप्रैल 1930। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब होता है? 1930 से 31 में होता है प्रथम गोलमेज सम्मेलन। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब होता है? गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब होते हैं? 1931 में ही, ठीक है। गांधी इरविन पैक्ट 1931 में आता है और प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 से 31। लॉर्ड वेलिंगडन का वॉइसराय के रूप में कार्यकाल कब से शुरू होता है? लॉर्ड वेलिंगडन का 1931 से 36 के।
तीसरा गोलमेज सम्मेलन और पूना समझौता 1932 में होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1934 में शुरू होगा फिर, ठीक है, 1934। बाकी ये तो दांडी मार्च ये शुरू हो ही चुका है। भारतीय सरकार अधिनियम 1935 ब्रिटिश संसद द्वारा पार होगा 1935 में। लॉर्ड लिनलिथगो का वायसराय के रूप में क्या कार्यकाल था? 1936 से 44 लॉर्ड लिनलिथगो। कांग्रेस का हरिपुरा सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सुभाष चंद्र बोस जी इसके अध्यक्ष बनते उन्नीस सौ अड़तीस में, और द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो जाता है उन्नीस सौ उनतालीस में, पैंतालीस तक चलेगा। मुस्लिम लीग लाहौर द्वारा पारित पाकिस्तान प्रस्ताव 1940 में आया था। कब आया था पाकिस्तान प्रस्ताव? 1940। और वहीं बात करें अगर क्रिप्स मिशन मार्च 1942 में भारत आया, कब आया? मार्च 1942 में। 8 अगस्त 1942 को कांग्रेस द्वारा पारित भारत छोड़ो प्रस्ताव लाया गया था। कब? 1942 में। वॉयसराय लॉर्ड वेवल का कार्यकाल क्या था? 1944 से उन्नीस सौ सैंतालीस। क्या है लॉर्ड वेवल का कार्यकाल? 1944 से सैंतालीस। आज़ाद हिंद फौज ने भारतीय धरती यानी इंडो बर्मा जो बॉर्डर है कोहिमा और इम्फाल पर कब कदम रखा था आज़ाद हिंद फौज ने? 18 मार्च 1944 को, ठीक है। कैबिनेट मिशन भारत कब पहुंचता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, 24 मार्च 1916 को। कब पहुंचता कैबिनेट मिशन भारत? 24 मार्च 1916। कैबिनेट मिशन योजना, कैबिनेट मिशन और वॉयसराय लॉर्ड वेवल द्वारा दिया गया एक बयान था 16 मई 1946 को। ये कब आएगा? 16 मई 1946। और वहीं लॉर्ड माउंटबेटन का वॉयसराय के रूप में कार्यकाल क्या था? उन्नीस सौ सैंतालीस से 48। महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी और राजगोपालाचारी को प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया 21 जून को, ठीक है, 1948। कब? 30 जनवरी 1948 और 21 जनवरी 1948 को इनको प्रथम गवर्नर नियुक्त किया गया था। भारत का नया संविधान अपनाया गया और हस्ताक्षरित किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत एक गणतंत्र बन गया, नया संविधान लागू हुआ 26 जनवरी को और योजना आयोग का गठन किया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय गणराज्य के पहले राष्ट्रपति ये कब बने? 1950 को, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ तक की। तो आई होप आपको यहाँ तक का आप दो लेक्चर देखोगे, पूरी लिस्टिंग यहाँ तक की आपको लर्न हो जाएगी। अब देखते हैं उसके आगे का कुछ अन्य महत्वपूर्ण घटनाएं, ठीक है। तो 1765 में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को आपको पता होगा बंगाल की दीवानी का राइट मिलता है, ठीक। सत्रह सौ तिहत्तर में चार्टर एक्ट जो आता है ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलापों को विनियमित करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट इसको रेगुलेटिंग एक्ट के रूप में पास करती है। और सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त आता है। क्या आता है? इस्तिमरारी बंदोबस्त, जिसको लॉर्ड कॉर्नवालिस लाएगा। और 1818 में बम्बई दक्कन में पहला राजस्व बंदोबस्त होगा, बम्बई दक्कन में। संथलों की बगावत होती है अठारह सौ पचपन छप्पन में, वही जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है उससे पहले बस। अठारह सौ इकसठ में कपास में तेजी का समारंभ होता है। और वहीं 1875 में रैतों ने दक्कन के जो गाँव हैं वहाँ पे विद्रोह कर देते हैं, रायतवारी जो होते हैं, ठीक है, रायत जो होते हैं। और वहीं 1801 में अवध में वेल्जली द्वारा सहायक संधि लागू कर दी जाती है 1801 में।
अठारह सौ छप्पन में नवाब वाजिद अली शाह जो है वो गद्दी से उसको हटाया जाता है और अवध का अधिग्रहण कर लिया जाता है। और अठारह सौ छप्पन सत्तावन में अंग्रेजों द्वारा अवध में संक्षिप्त राजस्व बस्तियां शुरू की गई, जिससे तालुकदारों की शक्तियां कम हो जाती हैं। और वहीं 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में सैनिक विद्रोह शुरू होता है और 11-12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली रक्षक सेना में विद्रोह होता है। बहादुर शाह को सांकेतिक नेतृत्व स्वीकार किया जाता है। और 20 से 27 मई को अलीगढ़, इटावा, मैनपुरी, एटा में भी सिपाही विद्रोह होता है, ठीक है। तो ये याद रखना, पूछ सकता है आपसे यूपी के हैं क्योंकि ये। लखनऊ में विद्रोह कब होता है? 30 मई अठारह सौ सत्तावन को होता है लखनऊ में विद्रोह। और वहीं मई जून अठारह सौ सत्तावन में सैनिक विद्रोह एक व्यापक जन विद्रोह में बदल जाता है अठारह सौ सत्तावन में, मई जून में। और 30 जून अठारह सौ सत्तावन को चिनहट के युद्ध में अंग्रेजों की हार हो जाती है। कब? चिनहट के युद्ध में 30 जून अठारह सौ सत्तावन। पच्चीस सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हेवलॉक और ऑट्रम के नेतृत्व में अंग्रेजों की टुकड़ियां लखनऊ रेजिडेंसी में दाखिल होती हैं। कहाँ पे? लखनऊ रेजिडेंसी में। और जुलाई अठारह सौ सत्तावन में युद्ध में शाहमल की मृत्यु हो जाती है। और जून अठारह सौ अट्ठावन में युद्ध में रानी झांसी की मृत्यु हो जाती है। कब? जून अठारह सौ अट्ठावन में। और 1500 से 1700 ईस्वी में यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां भारत में अपने ठिकाने स्थापित करती हैं। कब? और 1500 से 1700 ईसा पूर्व में। पणजी में पुर्तगाली बनाते हैं 1510 में, मछलीपट्टनम में डच 1605 में बनाते हैं, मद्रास में बनाते हैं डच सोलह सौ उनतालीस में, बम्बई में सोलह सौ इकसठ में, कलकत्ता में 1690, अंग्रेज और पौंडीचेरी, अंग्रेज तथा पौंडीचेरी जो है सोलह सौ तिहत्तर में फ्रांसीसी अपने ठिकाने बनाते हैं, ठीक है। सत्रह सौ सत्तावन, ये तो बात करने की बात ही नहीं कितना ज़्यादा फेमस है प्लासी के युद्ध के लिए, ठीक। सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के आधार पर ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है सत्रह सौ चौहत्तर में। एशियाटिक सोसाइटी बनती है सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जोन्स के द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस संहिता बनाई जाती है। और वहीं 1803 ईस्वी में कलकत्ता नगर सुधार पर लॉर्ड वेल्जली द्वारा लिखित मिनट्स होता है। 1818 में दक्कन पर अंग्रेजों का कब्जा हो जाता है। कहाँ? दक्कन पर, और बम्बई को नए प्रांत की राजधानी बनाया जाता है। अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेलगाड़ी मुंबई से थाने चलाई जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट है अठारह सौ तिरपन, याद रखना। और वहीं अठारह सौ सत्तावन में बम्बई में पहली स्पिनिंग और वीविंग मिल की स्थापना करी गई। अठारह सौ सत्तावन में ही अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच के आधार पर बम्बई, मद्रास और कलकत्ता में विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में विश्वविद्यालय कब बना? अठारह सौ चौवन में। अठारह सौ इक्यासी में मद्रास हार्बर का निर्माण पूरा होता है। कब? अठारह सौ इक्यासी में। और वहीं अठारह सौ छियानवे में बम्बई के वॉटसन्स होटल में पहली बार फिल्म दिखाई जाती है।
अठारह सौ छियानवे में बड़े शहरों में प्लेग फैलने लगता है और वहीं 1911 में कलकत्ता की जगह दिल्ली को राजधानी बनाया जाता है। कब? ये तो हम लोग देख चुके हैं अभी। 1915 में महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटते हैं। 1917 चंपारण आंदोलन होता है। 1918 खेड़ा सत्याग्रह, किसान आंदोलन और अहमदाबाद में मजदूर आंदोलन। और वहीं रॉलेट सत्याग्रह की बात करें तो मार्च अप्रैल 1919 में होता है। अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है। तो ये सब क्रोनोलॉजी है, याद रख लो समय, ये सब इंपॉर्टेंट समय, जितनी भी चीज़ें हुई हैं वो एक जगह लिखी हैं, आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। 1919 में ही खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हो जाती है अली बंधुओं के द्वारा। 1921 में असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन एक साथ शुरू होता है। और 1928 में बरदौली में किसान आंदोलन होता है जिसको सरदार पटेल लीड करता है। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन होता है, पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस रखती है इसमें। और मार्च अप्रैल 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन दांडी मार्च शुरू हो जाता है। और वहीं 1931 में गांधी इरविन समझौता होता है मार्च 1931 में। कब होता है? मार्च 1931 में। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन दिसंबर 1931 में होता है। इसी में कांग्रेस और गांधी जी पार्ट लेते हैं और किसी में नहीं। 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में सीमित प्रतिनिधित्व सरकार के गठन का आश्वासन दिया जाता है कि ठीक है, सबको पार्टिसिपेशन मिलेगा पर लिमिटेड। और वहीं उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडलों का त्यागपत्र दिया जाता है। अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होता है। और 1946 में ही महात्मा गांधी सांप्रदायिक हिंसा को रोकने के लिए नोखाली तथा अन्य हिंसाग्रस्त इलाकों का दौरा करते हैं, वही जब हिंदू मुस्लिम के राइट्स हो जाते हैं विभाजन के फलस्वरूप, ठीक है। 1930 ईस्वी की बात करें तो प्रसिद्ध उर्दू कवि मोहम्मद इकबाल एकीकृत ढीले ढाले भारतीय संघ के भीतर एक उत्तर पश्चिमी भारतीय मुस्लिम राज्य की ज़रूरत के विचार पेश करते हैं। और वहीं 1933 में कैम्ब्रिज में पढ़ने वाले एक पंजाबी मुसलमान युवक चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान या पाकिस्तान नाम पेश किया था। ये जरूर याद रखना यार, बहुत इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान के नाम पेश किसने किया था। किसने करा था? पंजाबी मुसलमान युवक चौधरी रहमत अली ने, ठीक है, चौधरी रहमत अली। अगला जो है उन्नीस सौ सैंतीस उनतालीस में ब्रिटिश सरकार के 11 में से 7 प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल सत्ता में आता है। और वहीं उन्नीस सौ छियालीस चालीस की बात करें, लाहौर में मुस्लिम लीग मुस्लिम बहुल इलाकों के लिए कुछ हद तक स्वायत्तता की मांग करते हुए प्रस्ताव पेश करती है। फिर 1946 की बात करें अगर तो प्रांतों में चुनाव संपन्न होते हैं। सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों में कांग्रेस को और मुस्लिम सीटों पर मुस्लिम लीग को शानदार कामयाबी मिलती है। फिर मार्च से जून की बात करें अगर तो ब्रिटिश कैबिनेट अपना 3 सदस्य मिशन दिल्ली भेजती है, याद रखना कैबिनेट मिशन 1946 में आता है।
अगस्त 1946 में मुस्लिम लीग पाकिस्तान की स्थापना के लिए प्रत्यक्ष कार्यवाही के पक्ष में फैसला लेती है। कब? अगस्त 1946 में। और वहीं 16 अगस्त 1946 की बात करें तो कलकत्ता में हिंदू सिखों और मुसलमानों के बीच हिंसा हो जाती है और कई दिन चलने वाली इस हिंसा में हज़ारों लोग मरते हैं। गदर में देखा होगा आपने। फिर मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस कांग्रेस हाईकमान पंजाब को मुस्लिम बाहुल और हिंदू सिख बाहुल हिस्सों में बांटने के पक्ष में फैसला लेती है और बंगाल में भी इसी सिद्धांत को अपनाया जाता है कि जहाँ पे मुस्लिम बाहुल है वो उधर जाए, हिंदू बाहुल है वो इधर आ जाए। और फाइनली मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अंग्रेज भारत छोड़कर चले जाते हैं। फिर 14-15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान का गठन 14 को होता है, 15 अगस्त को हम लोग मनाते हैं स्वतंत्रता दिवस। महात्मा गांधी सांप्रदायिक सौहार्द बहाल करने के लिए पूर्वी बंगाल में नौखली का दौरा करते हैं। और वहीं 26 जुलाई 1945 को ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार सत्ता में आ जाती है। किसकी? लेबर पार्टी की। दिसंबर जनवरी 1945 में ब्रिटिश भारत में आम चुनाव हो जाते हैं, ठीक है। और मई 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन अपनी संवैधानिक योजना की घोषणा करती है 16 मई 1946 को। और वहीं 16 जून 1946 को मुस्लिम लीग कैबिनेट मिशन की संवैधानिक योजना पर स्वीकृति भी दे देती है। 16 जून 1946 को कैबिनेट मिशन केंद्र में अंतरिम सरकार के गठन का प्रस्ताव पेश करता है। और वहीं 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया जाता है। और भारत में अंतरिम सरकार कब बनती है? 2 सितंबर 1946 को कांग्रेस अंतरिम सरकार का गठन करती है, जिसमें नेहरू जी को उपराष्ट्रपति बनाया जाता है। अगला जो है 13 अक्टूबर 1946 को मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में शामिल होने का फैसला भी लेती है। और 3 से 6 दिसंबर 1946 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो थे क्लीमेंट एटली कुछ भारतीय नेताओं से मिलते हैं। इन वार्ताओं का कोई नतीजा नहीं निकलता है। और 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के अधिवेशन शुरू हो जाते हैं, ये याद रखना, पहली बैठक 9 दिसंबर को ही होती है। और 29 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को मुस्लिम लीग संविधान सभा को भंग करने की मांग भी करती है। 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस अंतरिम सरकार की आखिरी बैठक बहुत इंपॉर्टेंट है, कब होती है? 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जिन्ना को पाकिस्तान की संविधान सभा का अध्यक्ष निर्वाचित किया जाता है। किसको? जिन्ना को। और 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत का विभाजन निश्चित होने के बाद एक नए राष्ट्र पाकिस्तान का निर्माण हुआ कराची में, ठीक है। जश्न भी मनाया गया भैया, 14 अगस्त को ये लोग मनाते हैं, हम लोग 15 अगस्त को भैया मनाते हैं स्वतंत्रता का जश्न। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान विधानसभा द्वारा पारित हुआ, ये आपको डेट पता होगी। और 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के ये सदस्य याद रखना, दो सौ चौरासी सदस्यों ने, कितने? दो सौ चौरासी सदस्यों ने नई दिल्ली में संसद के संविधान कक्ष में भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर करे। कितने? 284।
और 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हो जाता है। तो ये था दोस्तों आज का लेक्चर। देखिए अपने नेक्स्ट लेक्चर कल करेंगे, जिसमें महत्वपूर्ण संस्थाएँ और उनके स्थापना वर्ष हम लोग देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है कौन सी संस्था कब बनी, ये सब बहुत मैचिंग में पूछता है, तो हम लोग करेंगे इसको। लिमिटेड एडिशन में थोड़ा थोड़ा करेंगे, आप डेली इसको लर्न करेंगे, आपके रिवीजन के लिए बहुत अच्छा होगा। बाकी आप इसकी listing, history, geography, polity, complete study material, test series, paid quiz, अगर आप इतना अच्छे से पढ़ लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, तो आप आराम से कट ऑफ को क्लियर कर सकते हैं।